नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए कुछ और प्रश्न कर लें जो कि एक घनाभ के आयतन पे आधारित है। तो यहाँ हमसे कहा गया है कि एक तेरह दशमलव पाँच लंबी, छह दशमलव पाँच ऊंची और बाईस दशमलव पाँच सेंटीमीटर चौड़ी दीवार बनाने के लिए इस ऐसे दिए गए नाप के कितने ईंट लगेंगे। तो सबसे पहले आइए हम इस दीवार से इस बात को समझने का प्रयास करें कि अगर हम इसका एक ईंट ले लें तो ईंट की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई अगर हम बराबर मानते हैं सारे ईंटों की, तो इन कुल ईंटों की जितनी भी आयतन होगी वही तो इस दीवार की आयतन होगी। हम यहाँ पे इसको जोड़ने के लिए जो पदार्थ इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी आयतन के बारे में अभी नहीं ध्यान दे रहे हैं। तो हम क्या लिख सकते हैं कि दीवार, दीवार का आयतन किसके बराबर होगा? कुल ईंटों के आयतन के बराबर। कुल ईंटों के आयतन के बराबर। अब देखिए यहाँ पे जो दीवार का आयतन है वो हम निकाल सकते हैं क्योंकि वो एक घनाभ के रूप में है। तेरह दशमलव पांच लंबी, छह मीटर ऊंची, और चूंकि ये सेंटीमीटर में दिया है तो इसको भी हम मीटर में परिवर्तित कर लेंगे सौ से भाग देके। और कुल ईंटों का आयतन अगर हमें निकालना है तो मान लेते हैं कि यहाँ पे एन ईंटें लगी हैं, तो एन गुना हो जाएगा एक ईंट का आयतन है ना? क्योंकि हम यहाँ पे एक बात मानते हैं कि सारी ईंटें जो हैं समान ही हैं। तो अगर हम एक ईंटे का आयतन निकाल लें और उसको n से गुणा कर दें तो हमें कुल ईंटे का आयतन मिल जाएगा। अब एक ईंट का आयतन कितना है? अगर हम मीटर में लें तो सत्ताईस बटे सौ गुना बारह दशमलव पाँच बटे सौ गुना नौ बटे सौ। और ये किसके बराबर हो जाएगा? तेरह दशमलव पाँच गुना छ गुना बाईस दशमलव पाँच बटे सौ। अब देखिए सौ और सौ यहाँ पे कट गया। अगर हम इसको और हल करने का प्रयास करें तो क्या होगा? हम n को यहीं पे रहने देते हैं और यहाँ पे हम लिखते हैं तेरह दशमलव पाँच गुना छ गुना बाईस दशमलव पाँच गुना सौ गुना सौ और बटे हो जाएगा सत्ताईस गुना बारह दशमलव पाँच गुना नौ। अब देखिए हम इसको हल कैसे करेंगे। अगर यहाँ से हम शून्य हटाएँगे तो ये दस से गुना हो जाएगा, यहाँ से हम ये दशमलव हटाएँगे तो दस से गुना हो जाएगा, तो ये दस और ये दस कट गया। फिर यहाँ से हमने ये हटाया तो ये दस हो गया, ये और ये कट गया। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास आया एक सौ पैंतीस और गुना छः, तो इसको एक बार साफ लिख लेते हैं कि n बराबर आ रहा है एक सौ पैंतीस गुना छः गुना दो सौ पच्चीस गुना सौ बटे, और साथ में दस भी है, बटे सत्ताईस गुना एक सौ पच्चीस गुना नौ। तो अगर मैं पच्चीस को एक सौ पच्चीस को पच्चीस से भाग दूं तो पाँच आएगा, और ये एक सौ पच्चीस को पच्चीस से करूँ तो नौ, और नौ और नौ कट गया। अगर पाँच से इसको करूँ तो दो और सात सत्ताईस, और सत्ताईस भी कट गया, तो इसका मतलब कि छः हजार। तो अगर आप इस नाप का ईटा लेंगे और इतनी बड़ी दीवार बनाने का प्रयास करेंगे तो आपको छह हजार ईंटों का प्रयोग करना होगा। आइए एक और प्रश्न हल कर लें। कह रहे हैं कि एक घन आप, घनाभ आकार पानी की टंकी छह मीटर लंबी, पांच मीटर चौड़ी और चार दशमलव पांच मीटर गहरी है, इसमें कितने लीटर पानी आ सकता है? तो आपको पता है कि अगर यहाँ पे पानी की मात्रा पूछी जा रही है, यानी कि जो दिया गया टंकी है उसका आयतन कितना होगा, तो घनाभ आकार कहा जा रहा है, तो यानी आयतन हो जाएगा लंबाई गुना चौड़ाई गुना ऊंचाई, और यहाँ पे लंबाई है छह, चौड़ाई है पांच और ऊंचाई या गहराई कह लें चार दशमलव पांच है। तो तीस गुना साढ़े चार यानी कि एक सौ पैंतीस घन मात्रक घन मीटर इसका आयतन हो गया। अब अगर हम मात्रा निकालना चाह रहे हैं कि पानी की मात्रा कितनी होगी, तो एक मीटर क्यूब में हजार लीटर है, तो 135 मीटर क्यूब में एक सौ पैंतीस हजार लीटर पानी आएगा।
आसान प्रश्न था, परंतु ये बात जो है वो ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। इस प्रश्न में तो दे दिया गया, कई बार प्रश्न में आपको इस तरीके का संबंध दिया नहीं जाएगा, आपको खुद से सोच के लिखना होगा।